कई ऐसे Bollywood कलाकार होते हैं जो अपने अभिनय तक ही सीमित रहते हैं, बाहर के किसी भी मुद्दे से वो दूर ही रहना पसंद करते हैं। वहीं कई ऐसे कलाकार भी Bollywood में हैं जो हर एक राजनीतिक मुद्दों पर खुलकर अपनी बात रखते हैं, जिसके कारण Bollywood दो भागों में बट चुका है। कंगना रनौत, Vivek Agnihotri जैसे कुछ कलाकार जहां सरकार के पक्ष में दिखाई पड़ते हैं, वहीं स्वरा भास्कर, फरहान अख्तर, अनुभव सिन्हा, अनुराग कश्यप और जिशान अयूब जैसे ढेर सारे सेलिब्रिटीज हैं जो लेफ्ट विंग के सपोर्ट में रहते हैं। इन्हीं में से एक एक्टर है Naseeruddin Shah, जो कई बार अपने विवादित बयानों के कारण चर्चा में बने रहते हैं। अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश में योगी सरकार ने लव जिहाद कानून को मंजूरी दे दी है। अब इस मुद्दे पर एक इंटरव्यू के दौरान Naseeruddin Shah ने कहा, लव जिहाद जैसी कोई चीज नहीं होती, ये टर्म केवल हिंदू मुस्लिम के बीच दूरी बढ़ाने के लिए उछाली गई है। उन्होंने बताया कि मेरी और रत्ना की शादी के वक्त भी ऐसी चीजें सामने आई थी, लेकिन हमने उन सब का सामना किया। उन्होंने बताया कि उनकी मां ने उनसे पूछा था कि रत्ना शादी के बाद धर्म परिवर्तन करेगी, तो जवाब में मैंने कहा था ना। आगे उन्होंने कहा कि हमने अपने बच्चों को सभी धर्मों की शिक्षा दी है। वापस लव जिहाद के मुद्दे पर आते हुए उन्होंने कहा, मैं इस बात से बेहद परेशान हूं जिस प्रकार से लव जिहाद के नाम पर हिंदू मुस्लिम के बीच खाई बनाई जा रही है, जैसा कि यूपी में लव जिहाद का तमाशा चल रहा है। इस शब्द को उछालने वाले लोग जिहाद शब्द का अर्थ तक नहीं जानते। इसके आगे जब उनसे मुस्लिमों की बढ़ती आबादी के बारे में पूछा गया तो वो सपाट शब्दों में कह गए, मैं नहीं मानता कोई इतना बेवकूफ होगा जो इस बात पर यकीन कर ले कि मुसलमानों की संख्या हिंदुओं से ज्यादा बढ़ जाएगी। इसके बारे में तो सोचा भी नहीं जा सकता। आपको बता दें, पिछले कुछ समय से लव जिहाद के अत्यधिक मामले आने के बाद से यूपी में अब लव जिहाद और धर्म परिवर्तन को लेकर कड़े कानून बना दिए गए हैं, जिन्हें हरियाणा और फिर मध्य प्रदेश में भी लागू किए जाने की बात चल रही है। Naseeruddin Shah का कहना है कि युवा प्रेमी जोड़ों को लव जिहाद के नाम पर उत्पीड़न बेहद चिंताजनक है। उन्होंने कहा, ये वो दुनिया नहीं है जिसका हमने सपना देखा था। दो साल पहले दिए गए इंटरव्यू में भी उन्होंने कहा था कि गाय की जान से ज्यादा इंसान की जान सस्ती हो गई है और इसके बाद वो अपने बच्चों के भविष्य पर भी चिंता करते दिखे और बोले, मेरे बच्चों का भविष्य कैसा होगा जिन्हें हमने किसी विशेष धर्म का पाठ नहीं पढ़ाया। आपको बता दें, पिछले कुछ समय से Naseeruddin Shah फिल्मों से दूर हैं, जिसके बारे में उनका कहना है कि उन्हें कोई फिल्म ऑफर कर ही नहीं रहा, या यूं कहिए बॉम्बे फिल्म इंडस्ट्री में अच्छे स्क्रिप्ट पे फिल्म ही नहीं बनती है। आखिरी बार उन्हें Vivek Agnihotri की फिल्म द ताशकंद फाइल्स में देखा गया था। पिछले दो साल में उन्होंने एक वेब सीरीज और एक बंगाली फिल्म की है। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।